मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को मिलता नहीं कुछ भी जिंदगी में, और लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। और इसी लाइन के साथ स्वागत करता हूं मैं, मेरा नाम है जयसिंह मौर्य और आपका स्वागत है chemistry के इस प्यारे सेशन में। और आज आप पढ़ने वाले हैं Solid state की एकदम खूबसूरत सा टॉपिक, जिसके बारे में बुकों में जो चीज लिखा है उसको थोड़ा सा समझने में डिफिकल्टी आती है, बट यहां पे एकदम एकदम इजीएस्ट वे में, एकदम इजीएस्ट वे में और स्ट्रक्चर के साथ मैं आपको फील कराऊंगा कि उस टॉपिक के बारे में। और उस टॉपिक का नाम भी मैं बोल देता हूं। उस टॉपिक का नाम क्या है? Crystal defects, crystal defects, imperfection या डिसऑर्डर। जैसे कोई भी व्यक्ति, कोई भी इंसान डिसऑर्डर हो जाए, जैसे किसी के हाथ में कोई कमी हो जाए, पैर में हो जाए, मेंटली हो जाए, तो आदमी बोलते हैं कि ये ये मेंटल डिसऑर्डर है, ये फिजिकल डिसऑर्डर है, या फिर कुछ भी डिसऑर्डर्स है, मतलब इसके अंदर कुछ ना कुछ कमी है। तो जितने भी क्रिस्टल्स हमें मिलते हैं, जितने भी क्रिस्टल्स हमें मिलते हैं इस नेचर में, जितने क्रिस्टल्स हैं, कोई भी परफेक्ट क्रिस्टल नहीं है, कोई भी परफेक्ट क्रिस्टल नहीं है। और एक चीज ये भी बता दूं कि परफेक्ट क्रिस्टल का अपने जीवन में कोई काम भी नहीं है। अगर अच्छा क्रिस्टल होगा, अच्छा सॉलिड होगा, तो उसमें कुछ ना कुछ इंपरफेक्शन, डिफेक्ट्स होना चाहिए, क्योंकि इंपरफेक्शन और डिफेक्ट्स, मैं बार बार डिफेक्ट्स वर्ड यूज करूंगा, इंपरफेक्शन नहीं यूज कर रहा हूं, थोड़ा सा बड़ा लंबा है। तो डिफेक्ट्स होना भी सॉलिड में अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है। जिन सॉलिड्स के अंदर, ध्यान समझिएगा, जिन सॉलिड्स के अंदर, जिन क्रिस्टल्स के अंदर डिफेक्ट्स होता है वो अच्छे माने जाते हैं। वो कैसे माने जाते हैं? अच्छे माने जाते हैं। किसी में डिफेक्ट्स है वो अच्छा है कि किसी में डिफेक्ट्स नहीं है वो अच्छा है? जिसमें डिफेक्ट्स होगा वो अच्छा है। कौन अच्छा है? जिसमें डिफेक्ट्स होगा वो अच्छा है। बात समझ में आ रही है? चलिए तो आइए इस सेशन को यहीं से स्टार्ट करते हैं और बाकी जानकारी मैं दे चुका हूं। तो पहला पॉइंट मैं क्या लिखने जा रहा हूं उसको ध्यान समझिएगा। <clears throat> At absolute temperature, absolute temperature मतलब जीरो केल्विन टेम्परेचर की बात कर रहा हूं। No defects, no defects, no defects in crystal, जीरो केल्विन टेम्परेचर जिसे हम एब्सोल्यूट टेम्परेचर बोलते हैं, उस टेम्परेचर पर किसी भी सॉलिड में कोई भी डिफेक्ट्स नहीं पाया जाता है। एक चीज नोट कर लीजिएगा, कोई भी डिफेक्ट्स पाया <clears throat> नहीं जाता है। कारण क्या है ध्यान समझिएगा, जब इनका हम धीरे धीरे टेम्परेचर हम इंक्रीज करते हैं, जब टेम्परेचर को हम इंक्रीज करेंगे तो क्या होगा, इनमें डिसऑर्डर जनरेट होता जाएगा, इनमें डिसऑर्डर या डिफेक्ट्स जनरेट होता जाएगा। और एक और खास बात मैं बता दूं कि कोई भी आइडियल क्रिस्टल नहीं हो सकता, कोई भी आइडियल क्रिस्टल नहीं हो सकता। लेकिन जीरो केल्विन टेम्परेचर पर मैं बात करूं तो बोल सकता हूं कि इस टेम्परेचर पे आइडियल क्रिस्टल हो सकता है। क्या हो सकता है? आइडियल क्रिस्टल हो सकता है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है बात? क्लियर है बात? एट रूम टेम्परेचर की बात की जाए, एट रूम टेम्परेचर जहां पे हम टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड मानते हैं, वहां पे लगभग सभी सभी all crystal, all crystal show defects, all crystal show defects. बात समझ में आ रही है? डिफेक्ट्स का मतलब क्या है कि जो इनका अरेंजमेंट होता है, अब आप कहेंगे अरेंजमेंट मतलब जो हमने पढ़ा है FCC arrangement, BCC arrangement, SC arrangement, इन सभी की फिक्स पोजीशन होती है। और इन फिक्स पोजीशन को हम क्या बोलेंगे, ध्यान समझिएगा, इन फिक्स पोजीशन में कोई ना कोई प्रॉब्लम आएगी, या तो फिर केटायन कहीं दूसरी जगह जाएगा, एनायन कहीं दूसरी जगह चला जाएगा, या निकल ही जाएंगे, या फिर कुछ भी जो होगा, बट ये परफेक्ट नहीं होंगे जिस हिसाब से होना इनको चाहिए था। <clears throat> तो आप कहेंगे अच्छा ऑल क्रिस्टल शो डिफेक्ट्स। अब बात करूं मैं डिफेक्ट्स की तो ध्यान से समझिएगा, डिफेक्ट्स कई प्रकार के होते हैं, जैसे point defect, point defect, line defect, line defect and line defect and क्या हो जाएगा, <clears throat> line defect and plane defect, क्या हो जाएगा, प्लेन डिफेक्ट। जब हम मैकेनिकल इंजीनियरिंग वगैरह करते हैं तो हमें ये दोनों पढ़ने होते हैं, बट अभी अपने को सिर्फ पॉइंट डिफेक्ट पढ़ना है। अभी सिर्फ क्या पढ़ना है अपने को, पॉइंट डिफेक्ट पढ़ना है, ठीक है। तो डिफेक्ट्स के बारे में क्लियर हो गया। डिफेक्ट्स होना बहुत अच्छी बात है, डिफेक्ट्स होना बहुत अच्छी बात है। क्यों? अरे भाई जिनमें डिफेक्ट्स होगा उनके नेचर अच्छे होते हैं। अभी मैं प्रूव करके बताऊंगा कि कौन से सॉलिड अच्छे होंगे। जिनमें डिफेक्ट्स होगा ना वो अच्छे होंगे। इंसान में डिफेक्ट आ जाए तो वो अच्छा नहीं होगा, लेकिन सॉलिड्स अच्छे होंगे। इस चीज को ध्यान रखिएगा। बात समझ आ रही है? <clears throat> चलो पॉइंट डिफेक्ट की बात करते हैं। <clears throat> पॉइंट डिफेक्ट बेसिकली तीन प्रकार के हमें पढ़ने हैं। कौन कौन से? एक तो हमें पढ़ना है स्टाइकियोमेट्रिक, स्टाइकियोमेट्रिक डिफेक्ट पढ़ना है।
और एक नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट पढ़ना है। और <clears throat> तीसरी की बात की जाए तो ध्यान समझिएगा, इंप्योरिटी डिफेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। इंप्योरिटी डिफेक्ट्स हम सबसे लास्ट में पढ़ेंगे और उसको मैं आपको डेराइव करके बताऊंगा भी कि ये डिफेक्ट्स क्या हैं। बात समझ में आ रही है? अरे क्लियर है? समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? ठीक है। तो स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट और नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट और तीसरा डिफेक्ट था इंप्योरिटी डिफेक्ट। क्या था? इंप्योरिटी डिफेक्ट था। उनमें कुछ इंप्योरिटी होती है वो निकाल देते हैं। तो तीसरा डिफेक्ट है इंप्योरिटी डिफेक्ट। ये भी दो प्रकार के होंगे, ठीक है। ये हमें जो पढ़ने हैं ध्यान समझिएगा, एक तो वैकेंसी डिफेक्ट पढ़ना है इसमें, वैकेंसी डिफेक्ट और इंटरस्टिशियल डिफेक्ट पढ़ना है, शॉटकी डिफेक्ट पढ़ना है और फ्रेंकल डिफेक्ट पढ़ना है। और क्या पढ़ना है? फ्रेंकल डिफेक्ट पढ़ना है। नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट में भी टाइप्स होते हैं, तो इसको जब मैं नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट पढ़ाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा। अब चलिए आइए स्टार्ट करता हूं। <coughs> तो जो पहला डिफेक्ट हम पढ़ने वाले हैं वो नाम है उसका <coughs> स्टोइकियोमेट्रिक सॉरी। तो पॉइंट डिफेक्ट, पॉइंट डिफेक्ट में क्या होता है? एक्चुअली में जो लैटिस पॉइंट होती है जहां पे हम बेसिस रखते थे, याद होगा आपको लैटिस पॉइंट हमने बनाया था ऐसे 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 करके, ये लैटिस पॉइंट थे जिसे पूरे को हम बोलते थे स्पेस लैटिस। इस पूरे को हम स्पेस लैटिस बोलते थे और इस पे हमने क्या रखा था, इस पे हमने बेसिस रखा था, याद हो आपको, इस पे हमने बेसिस रखा था। तो क्या होता है, इन बेसिस की जो अरेंजमेंट होती है वो थोड़ी सी डिसऑर्डर फॉर्म में होती है, मतलब आ, एक अच्छे से अरेंजमेंट नहीं होता इनका। लैटिस पॉइंट पे ध्यान समझिएगा, लैटिस पॉइंट पे डिसऑर्डर होता है, डिफेक्ट्स होता है, इसीलिए हम इसे पॉइंट डिफेक्ट्स बोलते हैं। आपने कहा चलो पॉइंट डिफेक्ट तो आपने क्लियर कर लिया, स्टोइकियोमेट्रिक पॉइंट डिफेक्ट क्या होता है? इसमें <clears throat> no change, no change in, no change in stoichio, stoichiometric defect, <clears throat> no change in stoichiometric defect तो <clears throat> इस चीज को थोड़ा सा और एक्सप्रेस करता हूं मैं कि अगर मान लीजिए हमारे पास NaCl सॉलिड है, हमारे पास NaCl सॉलिड है, बस मैं एक एग्जांपल के तौर पे समझाना चाह रहा हूं। तो अगर इसमें कुछ डिफेक्ट्स आएगा, स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट्स की बात हम करेंगे, तो जो डिफेक्ट्स होगा वो दोनों में होगा। कहने का मतलब है कि केटायन एनायन दोनों में वो डिफेक्ट शो होगा, और जब दोनों में शो होगा तो इनके स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट में कोई भी चेंज नहीं होगा। NaCl पहले थे, बाद में भी NaCl होंगे। NaCl पहले भी था और बाद में भी NaCl था। मतलब ऐसा डिफेक्ट्स जिसमें है स्टोइकियोमेट्रिक, जिसमें stoichiometric constant, stoichiometric number change ना हो या फिर मोलिकुलर फार्मूला का फॉर्म ना चेंज हो, उसे हम क्या बोलेंगे? स्टोइकियोमेट्रिक पॉइंट डिफेक्ट्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे? स्टोइकियोमेट्रिक पॉइंट डिफेक्ट बोलेंगे। क्लियर है क्या? ये पॉइंट्स आप लोगों को क्लियर हो गया? चलिए <clears throat> तो इसी में हम पढ़ते हैं वैकेंसी डिफेक्ट। वैकेंसी डिफेक्ट्स ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। वैकेंसी डिफेक्ट्स क्या होगा। <clears throat> मान लिया हमने, मान लिया हमने कि ये हमारा अरेंजमेंट है। अभी इसमें हम केटायन भी डालेंगे, ठीक है, लगभग लगभग <clears throat> ध्यान समझिएगा। अब कोई भी डिफेक्ट्स होगा तो उस डिफेक्ट के बारे में समझने से पहले हम क्या ध्यान देंगे, हम ध्यान देंगे कि जो केटायन और एनायन का अरेंजमेंट होगा, इसमें केटायन की साइज जो होगी वो बहुत छोटी होगी, किसके कंपैरिजन में? एनायन के कंपैरिजन में। तो वैकेंसी डिफेक्ट्स क्या कहता है? वैकेंसी डिफेक्ट्स कहता है <clears throat> कि इनका जो अरेंजमेंट होता है केटायन और एनायन का, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं, जैसे मैंने इन सब में फिल कर दिया ग्रीन कलर का, ये एनायन है, ये केटायन है, केटायन है, एनायन है, केटायन है, नहीं नहीं <clears throat> ये एनायन है, एनायन है, एनायन है, anion, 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 cation, anion, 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 anion. ये है केटायन, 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 ये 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 केटायन। <clears throat> अब इसमें क्या होता है कि इनका जो अरेंजमेंट होता है, इनमें कोई डिसऑर्डर दिख नहीं रहा है, बट वैकेंसी डिफेक्ट कब जनरेट होगा? जब कोई एक एटम, जब कोई एक एटम, चाहे केटायन चाहे एनायन, चाहे केटायन चाहे एनायन, अपना स्थान छोड़ के चला जाएगा, अपना स्थान छोड़ के चला जाएगा, तो उसे हम बोलेंगे वैकेंसी डिफेक्ट। आपने कहा जैसे, तो देखो <clears throat> मैं एक इसके यहां से गायब कर दे रहा हूं और मैंने एक यहां से गायब कर दिया। <clears throat> ठीक है, अरे समझ में आई बात कि नहीं आई? यहां पे क्या जनरेट हुआ? यहां पे वैकेंसी जनरेट हुआ, यहां पे क्या जनरेट हुआ? वैकेंसी जनरेट हुआ। तो इसे हम बोलेंगे वैकेंसी। क्या बोलेंगे? वैकेंसी। और इसे भी क्या बोलेंगे? वैकेंसी। <clears throat> या कुछ देर बाद हम इसे होल बोलना स्टार्ट करेंगे। जब केटायन या एनायन अपना पोजीशन, अपना लैटिस पॉइंट छोड़ के कहीं चले जाएंगे तो क्या हो जाएगा? वहां पे वैकेंट प्लेस हो जाएगा, वहां पे वैकेंट प्लेस हो जाएगा, तो उसे हम क्या बोलेंगे? वैकेंसी डिफेक्ट जनरेट होगी। वहां पे क्या होगी? वैकेंसी डिफेक्ट जनरेट होगी। बात समझ में आ रही है? अरे समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? और ये जो जगह होती है, ध्यान समझिएगा, और ये जो जगह होती है, इस जगह को, इसको इंटर, इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल पॉइंट या वॉइड, इंटरस्टिशियल पॉइंट नहीं, इंटरस्टिशियल प्लेस या फिर वाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंटरस्टिशियल प्लेस या वाइड बोलते हैं। ठीक है, तो वैकेंसी डिफेक्ट एकदम क्लियर हो रहा। वैकेंसी डिफेक्ट क्या है कि जब एटम्स अपना प्लेस छोड़ के चले जाएंगे, कहीं भी जाएं उसे मतलब नहीं है, लेकिन जाने चाहिए, छोड़ के एकदम से चले जाने चाहिए। ठीक है, <clears throat> छोड़ के चले गए, देखो यहां पे चला गया है, यहां पे चला गया। तो दूसरा आता है, दूसरा आता है <clears throat> सेल्फ इंटरस्टिशियल डिफेक्ट्स। ये दो प्रकार का होता है। <clears throat> कैसा होगा? दो प्रकार का होगा, देखिएगा। <clears throat> ठीक, तो बात करते हैं सेल्फ इंटरस्टिशियल डिफेक्ट की। तो सेल्फ इंटरस्टिशियल डिफेक्ट में क्या होगा, ध्यान समझिएगा। एक केस में क्या होगा, या तो कोई एक्स्ट्रा <clears throat> क्या तो कोई एक्स्ट्रा, ध्यान समझिएगा, या तो कोई एक्स्ट्रा, मैं बोल दे रहा हूं इसको मैं रेड पेन से बनाऊंगा, ध्यान समझिएगा, या तो कोई एक्स्ट्रा केटायन एनायन इनके इंटरस्टिशियल स्पेस में आके घुस जाएंगे। पहला पॉइंट क्या बोला मैंने, या तो कोई एक्स्ट्रा बाहर से, बाहर से कोई केटायन या एनायन इनके इंटरस्टिशियल स्पेस, इंटरस्टिशियल प्लेस, ये क्या है, ये जो खाली जगह बच रही है क्या बोलते हैं इसको, इंटरस्टिशियल प्लेस बोलते हैं। उस प्लेस में क्या होगा, बाहर से कोई आके बैठ जाएगा। <clears throat> या फिर क्या होगा, या फिर होगा कुछ यूं, ध्यान समझिएगा, ये वाला ब्लू वाला अपना प्लेस छोड़ के कहां चला गया, ध्यान समझिएगा, अपना प्लेस छोड़ के यहां पे चला गया। कहां पे चला गया है, यहां पे चला गया है। और ये ब्लू वाला अपना स्पेस छोड़ के कहां चला गया है, यहां पे चला गया। कहने का मतलब क्या है, या तो कोई बाहर से एटम इनके इंटरस्टिशियल प्लेस में आ जाएं, या फिर इनके ही एटम कहां पे चले जाएं, इंटरस्टिशियल प्लेस पे चले जाएं। तो ये दो प्रकार के शो करते हैं। ये इंटरस्टिशियल डिफेक्ट कितने प्रकार के शो करेंगे, दो प्रकार के शो होंगे। ये भी इंटरस्टिशियल डिफेक्ट है, वो भी इंटरस्टिशियल डिफेक्ट है, लेकिन इसे हम, इसे हम साथ ही साथ वैकेंसी डिफेक्ट भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, वैकेंसी डिफेक्ट भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपना प्लेस छोड़ के चला गया, वो अपना प्लेस छोड़ के चला गया है। ठीक है, तो ये क्या है, this is interstitial defect as well as क्या है, वैकेंसी डिफेक्ट। ठीक है, पॉइंट्स क्लियर हो रहे हैं, चलिए <clears throat> बहुत अच्छी बात है, पॉइंट्स क्लियर हो रहे हैं तो हम आगे बढ़ते हैं। तीसरा डिफेक्ट है जो हमारे पास, शॉटकी डिफेक्ट। क्या है, शॉटकी डिफेक्ट है, ध्यान से समझिएगा।
<clears throat> शॉटकी, शॉटकी डिफेक्ट, शॉटकी डिफेक्ट। इसमें क्या होता है, इसमें होता कुछ यूँ है कि, कि जो सेम, अ, सेम नंबर में जो केटायन और एनायन होते हैं, जो सेम नंबर में केटायन और एनायन होते हैं वो क्या होते हैं, मिसिंग होते हैं। तो दिए देखिए मैं जल्दी जल्दी के मारे बना दे रहा हूं। <clears throat> ठीक है, <clears throat> देखिए ये एक बनाया, ये एक बनाया, ये एक बनाया, ये एक बनाया, ऐसे बना देता हूं पास पास। ठीक है। <clears throat> मैं मान ले रहा हूं, जैसे एग्जांपल मैं बोल दूं, मैं एग्जांपल ले लूं NaCl का। किसका एग्जांपल ले ले रहा हूं, NaCl का। तो शॉटकी में तुम ही बताओ NaCl शो करेगा कि नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा NaCl, क्यों नहीं शो करेगा? तो NaCl में क्या होगा, जैसे ये Na प्लस है, ये Cl माइनस, ये Na प्लस, ये Cl माइनस, ये Cl माइनस, ये Na प्लस, ये Na प्लस, ये Cl माइनस, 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 ये Na प्लस, ये Cl माइनस। <clears throat> होता क्या है, ध्यान समझिएगा, इसमें सेम नंबर, जिसको हम अप्रोप्रिएट नंबर बोलते हैं, अभी मैं समझाऊँगा अप्रोप्रिएट नंबर का मतलब क्या होता है। सेम नंबर में केटायन एनायन आर मिसिंग, क्या होते हैं, केटायन और एनायन क्या होते हैं, मिसिंग होते हैं। कहने का मतलब है कि मान लो यहां से क्लोरीन मिसिंग है तो यहां से सोडियम मिसिंग होगा, यहां से क्लोरीन मिसिंग है तो यहां से सोडियम मिसिंग होगा। लेकिन, लेकिन अगर CaCl2 की बात करोगे तो ध्यान से समझिएगा क्या होगा, <clears throat> एक कैल्शियम 2 प्लस मिसिंग होगा, एक कैल्शियम 2 प्लस मिसिंग होगा तो साथ में दो Cl माइनस मिसिंग होंगे। क्या होंगे, Cl माइनस मिसिंग होंगे, क्योंकि हमें इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करके रखना है। क्या करना है, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करके रखना है। बात समझ में आ रही है? अरे बात समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। <clears throat> तो ये चीज समझ में आया कि शॉटकी डिफेक्ट क्या है। शॉटकी डिफेक्ट में क्या होता है, सेम टाइप्स के, सेम टाइप के नंबर, अ, सेम नंबर में केटायन और एनायन क्या होते हैं, मिसिंग होते हैं। लेकिन अगर सेम टाइप के नंबर की बात कर रहा हूं तो चार्ज क्या होने चाहिए, बैलेंस होने चाहिए। मतलब इलेक्ट्रिकली इलेक्ट्रिकली क्या होने चाहिए? न्यूट्रल होने चाहिए। इलेक्ट्रिकली क्या होने चाहिए? न्यूट्रल होने चाहिए। बात समझ में आ रही है? तो शॉटकी डिफेक्ट में कुछ बात करते हैं। <clears throat> शॉटकी डिफेक्ट में बात करते हैं कि कौन कौन से शॉटकी डिफेक्ट शो करते हैं। एक तो पहला पॉइंट है <clears throat> लो कोऑर्डिनेशन नंबर जिनका होगा। तीसरा size, <clears throat> difference in size, difference in size small होना चाहिए। साइज मतलब समझना किसमें, केटायन और एनायन के साइज का जो डिफरेंस है वो शॉर्ट होना चाहिए। और <clears throat> और केटायन डिवाइडेड बाई एनायन की जो रेशियो है लगभग क्या होनी चाहिए, एक के आसपास होनी चाहिए, तभी ना सेम होगा, तभी तो बात सेम होगी। लो कोऑर्डिनेशन नंबर होना चाहिए, जैसे फोर इज टू फोर। ये क्या मतलब है? इसका मतलब है ये केटायन का है, ये एनायन का कोऑर्डिनेशन नंबर है। जनरली जो एनायन की साइज होती है वो केटायन से बड़ी होती है। वो क्या होती है? बड़ी होती है। क्या ये चीज समझ में आई? अरे बात समझ पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं? <clears throat> कौन शो करेंगे समझ में आया? क्या क्या प्रॉपर्टी होगी उसको भी समझते हैं। प्रॉपर्टी क्या क्या होगी? ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा। इलेक्ट्रिकली क्या होगा? न्यूट्रल होगा, क्योंकि सेम टाइप के चार्ज बाहर निकलते हैं। दूसरा, क्या इनकी डेंसिटी कम हो जाएगी? भाई डेंसिटी तो कम ही होगी ना, क्यों? अरे भाई ढेर सारे आयन बाहर निकल गए हैं तो डेंसिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। डेंसिटी क्या होता है? डेंसिटी मास अपॉन वॉल्यूम होता है। वॉल्यूम में कोई चेंज थोड़ी ना होगा, मास कम हो गया तो डेंसिटी कम हो जाएगी, मास कम हो गया तो डेंसिटी कम हो जाएगी। क्लियर है? जैसे एग्जांपल की बात की जाए, <clears throat> NaCl, KCl, CSCl और ZnS, नहीं नहीं ZnS नहीं, CSCl और CaCl2 और CaCl2। <clears throat> अगर मैं बात करूं NaCl, KCl और CSCl की, इनमें जो एनायन और केटायन का, एनायन और केटायन का जो साइज होता है वो लगभग क्या होता है? सेम होता है। वो क्या होता है? लगभग सेम होता है। ये six is to six coordination number के होते हैं, six is to six coordination के नंबर होते हैं। अभी मैंने क्या बोला? लो नहीं, लो बिल्कुल नहीं, हाई कोऑर्डिनेशन नंबर। क्या बोला मैंने? हाई कोऑर्डिनेशन नंबर होना चाहिए, ठीक है, हाई कोऑर्डिनेशन नंबर होना चाहिए। और सिक्स इज टू सिक्स है ये, ये <clears throat> एट इज टू सिक्स है और ये एट इज टू फोर है, ये एट इज टू फोर, ये एट इज टू एट है, वो एट इज टू फोर है। जो मुझे याद आ रहा है कि C S C L eight is to eight होता है, इसका मतलब है कि इसका केटायन छह एनायन से घिरा है, इसका एनायन छह केटायन से घिरा है। अरे यही ना होता कोऑर्डिनेशन नंबर।
समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? क्लियर है? <clears throat> चलिए, क्या बात समझ में आई? ठीक है। <clears throat> हमने कहा ये चीज तो इसमें समझ में आ गई है। अब अगला टॉपिक है अपने पास फ्रेंकल डिफेक्ट। क्या है? Frenkel, Frenkel defect, Frenkel defect. इसमें क्या होता है ध्यान समझिएगा। इसमें जैसे हम AgCl का एग्जांपल लेके समझें, ये ध्यान समझिएगा, मैं मान ले रहा हूं ये Ag plus Cl minus और इसको मैं मिटा दे रहा हूं, ठीक है, Ag plus Cl minus, Ag plus Cl minus, Ag plus Cl minus, Ag plus Cl minus, Ag plus Cl minus और Cl minus Ag plus plus minus. इसमें होता क्या ध्यान समझिएगा, इसमें अपना स्थान छोड़ के, अपना स्थान छोड़ के इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल पॉइंट पे पहुंच जाता है। कहां जाता है? इंटरस्टिशियल स्पेस पे पहुंच जाता है और अपना स्थान छोड़ देता है। यहां पे क्या हो जाता है? वैकेंसी जनरेट हो जाता है। यहां पे क्या हो जाता है? वैकेंसी जनरेट हो जाता है। याद कैसे रखेंगे कि जो इनके आयंस होते हैं जनरली केटायंस, हमेशा केटायन छोटा होता है, वही इंटरस्टिशियल साइट में जाके घुस सकता है। इंटरस्टिशियल साइट या स्पेस में कौन घुस सकता है? जिसकी साइज छोटी हो। तो जनरली कौन? केटायन, केटायन ही हमेशा मूव करेगा। तो केटायन क्या होता है? इंटरस्टिशियल साइट में जाके घुस जाते हैं। और याद कैसे रखना, बोलेंगे कि फ्रैंक हो जाना, फ्रैंक होने का मतलब कहीं भी जाके घूमते रहना। तो फ्रेंकल डिफेक्ट से क्या याद रखना है? फ्रैंक हो जाना। या इसमें केटायन क्या हो जाता है? फ्रैंक हो जाते हैं, इधर उधर घूमने लगते हैं। तो कहने का मतलब है कि इसमें, इसमें डेंसिटी चेंज नहीं होगी, इसमें डेंसिटी चेंज नहीं होगी, density remain constant, density remain constant. Density क्या होगी? कांस्टेंट रहेगी। क्यों? अरे भाई सारे के सारे इसके अंदर ही तो हैं, गायब थोड़ी ना हुए। शॉटकी वाले में क्या होते थे? निकल जाते थे बाहर, इसमें बाहर नहीं निकलते, ये इसी के अंदर रहते हैं। तो इसमें डेंसिटी चेंज नहीं होती है और इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहती है, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहती है। इसमें स्पेस या <clears throat> वैकेंसी, इसमें वैकेंसी जनरेट होती है जिसे हम होल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? होल बोलते हैं। अपना स्थान छोड़ के चला गया मतलब क्या हो गया? वैकेंसी जनरेट हो गई है। इंटरस्टिशियल पॉइंट साइट में गया है तो इसे हम बोलेंगे कि ये इंटरस्टिशियल डिफेक्ट्स भी दर्शाता है, वैकेंसी डिफेक्ट्स भी दर्शाता है। क्या दोनों पॉइंट समझ में आई बात आपको?
क्या समझ में आई कि नहीं आई? <clears throat> आई। कौन शो करते हैं? लो कोऑर्डिनेशन नंबर वाले, लो कोऑर्डिनेशन नंबर वाले difference, difference in size is high. High क्यों? अरे हाई होगा तभी तो केटायन बहुत छोटा होगा, तभी तो केटायन जाएगा इंटरस्टिशियल पॉइंट पे। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? तभी इंटरस्टिशियल पॉइंट पे जाएगा और वो क्या करेगा? <clears throat> और वो क्या करेगा? शो करेगा। क्या शो करेगा? फ्रैंकल डिफेक्ट शो करेगा। जैसे <clears throat> AgCl, AgBr, AgI, ZnS, ये फोर इज टू फोर, ये भी four is to four coordination number, four is to four, ये मैं एक्स्ट्रा जानकारी बता रहा हूं, फोर इज टू फोर, ठीक है। अब नोट डाल के लिखिएगा, <clears throat> नोट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। एजीबीआर जो है ना, so both, both Schottky and Frenkel defect. AgBr जो होता है वो दोनों डिफेक्ट शो करता है। कौन कौन से defect? Schottky and Frenkel, Schottky and Frenkel defect, ठीक है, ठीक है। तो फिर <clears throat> इसको यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया, ओके बाय।